साथियों, 15 साल से 18 साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं, अब उनके लिए देश में वेक्सिनेशन प्रारब होगा। दो हजार बाईस में तीन जनवरी को सोमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी। यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही, स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता-पिता की चिंता भी कम करेगा। साथियों, हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं, हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं। इसलिए प्रिकोशन के द्रस्टी से सरकार ने निर्ण लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोजबी प्रारंब की जाए। इसकी शुरुवात 2022 में 10 जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी। साथियों, कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है, उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य हैं। इसको धान में रखते हुए, साथ वर्षे उपर की आयूके, को मर्मिडिटी वाले नागरीकों को उनके डॉक्टर के सलापर बैक्सिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा। ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा।